Hello friends, welcome back to my channel, commit to be fit, I am Neha Singh और आज के वीडियो में हम बात करेंगे Pilates के प्रिंसिपल के बारे में जो कि बहुत ही important होता है जब भी आप Pilates करते हैं और आप चाहें तो इन प्रिंसिपल को आप other forms of exercise में भी use कर सकते हैं तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं वीडियो को स्टार्ट करने से पहले चानल को सब्स्राइब कर दीजिए बैल अकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले वीडियो से रिलेटिड सारी नोटिफिकेशन आपको मल जाए पलाटीज में हम पास तरह के प्रिंसिपल पर वरक आउट करते हैं फर्स होता है ब्रीफिंग प्रिंसिपल ब्रीफिंग प्रिंसिपल मींज आप किस तरह से सास लेते हैं जब आप वरक आउट करते हैं और यह बहुत ही जरूरी होता है कि आप अपनी ब्रीट पर अच्छे से फोकस करें जब आप वरक आउट करें अगर आप breathing principle को अच्छे से follow करते हैं, proper way में follow करते हैं, तो यह आपके mind को effective बनाता है to focus on every move and avoid unnecessary tension. ब्रीथिंग प्रिंसिपल में आपको inhale करना होता है nose से and exhale करना होता है mouth से. जब आप inhale करते हैं और exhale करते हैं, तो आपको ध्यान रखना होता है कि आपका core engagement का मतलब यह है कि आपका stomach है, जो आपका stomach होता है, थोड़ा सा pull in होना चाहिए और जो आपका pelvis होता है, वो भी pull in होना होता है और साथ में inhale करना होता है nose से और exhale करना होता है mouth से. बेसिकली नॉमली हम जब workout करते हैं या फिर नॉमली जब हम रहते हैं, तो हमारा जो breathing होता है, वो stomach के थू होता है, तो प्लाटी में आपको जो breathing होती है, आपको follow करना होता है, आपका core engage होना चाहिए, आपका pelvis होत चाहिए, दोनों को आपको अंदर pull and करना होगा और साथ ही में आपको inhale exhale करना होगा, सेकेंड होता है pelvic placement, pelvic placement एक important key है, जो की help करता है आपके pelvic और आपके lumbar spine को, lumbar spine means आपका S-curve, दोनों को stabilize करता है, इसमें दो position होती है, first is होता है neutral and second होता है imprint, pelvic placement पे आपके S-curve को maintain करना ह के लिए आपको करना क्या होगा, जो आपके hip bones होते हैं, this is your hip bones, इसे हम SS भी कहते हैं, आपके hip bones, आपके pubic bone से joint रहते हैं, तो basically आपको करना क्या है, यहाँ पर एक diamond shape बनाना है, so आपका जो pubic bone है और आपका जो hip bone है, यह तो ना तो आगे की तरफ होना चाहिए, ना ही इसको आपको ना तो upward लेके जाना है, ना ही forward लेके जाना है, और यह बिल्कुल सीधा होना चाहिए, अगर आप इस diamond shape को आगे की तरफ forward करते हैं, तो आपका जो spine होता है, वो extend हो जाता है, और अगर आप इसे backward लेके जाते हैं, तो आपका spine shrink होता है, तो हमें यह नहीं करना है विल्कुल सीधा अपको अपना S-Curve मेंटेन करके रखना होता है इससे फरग नी रखता है कि आप खड़े हैं या प्लेटे हुए है आपको अपना जो pelvic placement है उसको proper neutral रखना होगा और maintain करना होगा आपका S-Curve अगर आप करते हैं तो यह आपकी बॉड़ी के लिए शौक अब्जर्विंग पोजिशन होती है और आपके स्पाइनल के लिए बहुत ही बैनिफिशल होता है है थब भोकेश प्लेसमेंट यह समझने के लिए वहुत ही इजी होता है आपका जर्फेश यह अपका रिपकेश होता है जब भी आप इनहेल करते हैं सो बेसिकली जैसे मैं नोस से इनहेल करूंगी तो आपका जो रिपकेश है वो पॉप अपनी ओना चीभी आगे की तरफ इसको ना तो आगे की दरफ पॉप अप किया है, ना ही पीछे की तरफ शेरींक्обр शेंक लिया है तो यह भी आपका नूटरल होना चाहिě फ्लेण गाहिन और एक लाइन explosuis Fourth is shoulder placement. Shoulder means आपके कंदे, जो कि आपको ना तो वूबढ की दरफ इन दिन ऐसा यह जादा दर टाइमर्ण पर लाप टॉब टाप पे यह गाड़ी चलायदे टाइम निकल जाता है तो उसमें खिया होता है तो उसमें व्हाल एकी तरफ लेकर चाहिए फोड़ा सा अपर उठाके पीछे की तरफ लेकर जहें थोड़ा सा डाउन करें और थोड़ा से एक्षेंड करें गया इससे क्या होगा अपका न्यूटरल पोजिशन आचाहेगा और आप इसे मेंटेन रख सकते हैं इसके अलाब आप क्या कर सकते हैं, आपका जो हैं उसको आगे की तरफ लेके जे और थोड़ा से पीछे करेंगे तो आपका ये न्युक्री पोडिशिन हो जाएगा एफ नियुक्त और इंपोर्टन प्रिंसिपल इस ये हैं एन्परिंटल प्रिंसिपल इस ये आपका सिल और आपका जोगर्दन है उसका आपका जो प्लेसमेंट होता है वह प्रॉपर वे में होना जैए बेसे कली आपका जो हैद थो आगे की तरफ फॉवड ओना चाहिए नही जब आप प्लेटे वे भी है और या फिर आप प्लेट करके एकसरसाइस करते हैं तो जो आपका नेक है वो बिल्कुल स्ट्रेट और लॉंग होना चाहिए कि आपका जो नेक है और आपके टेस्ट गयाम कर लेते हैं जब मैं क्रण्श करते हैं तो यह इस पर जैम कर लेते हैं तो थो इसन को मेंटेन करने के लिए जो आपका मुठी होती है एक मुठी का घ्र रखना और आप करेंगे तो यह इतना ही गाप होना चाहिए आपके नेक और एड़ के बीछ में तो बेसलिक हैं में क्रंचेंग, तो इट शुड नॉट भी फॉवर्ड़िट अगर मेरा वोईस चेंज हो रहा है अगर मैं आगे की तरफ जा रहे हूं तो यह चीज नहीं करने हैं आपको इतना ही गाप मेंटेन करना होता है तो यह थे हमारे पिलाटीस के पांच प्रिंसिपल जिनने हमें जरूर से फॉलो करना होता है जब भी हम पिलाटीस करते हैं अगर आप proper way में Pilates के principle को follow करते हैं तो यह help करता है आपकी body posture को improve करने में, आपकी core की strength को बढ़ाने में और help करता है आपकी lean muscles को build करने में. तो इसके बहुत सारे benefit होते हैं, अगर आप कोई भी form of exercise करते हैं, तो उसके maximum benefit आपको मिलेंगे अगर आप इन principle को follow करते हैं proper way में. उमीद करती हूँ आपको Pilates के principle समझ में आ गए होंगे, अगर आपको यह video अच्छा लगा तो चानल को subscribe कर लिजे, बाल एकन को press कर देजे और वीडियो को like कर देजे, अगर आपको कोई भी query है और कोई भी confusion है तो आप मुझे comment section में पूछ सकते हैं, till then stay fit, stay healthy and commit yourself to be fit.